नमस्कार साथियों, स्वागत है आपके अपने YouTube channel में। आज हम पढ़ेंगे टॉपिक अलंकार, बिल्कुल संक्षेप में जितना परीक्षाओं में पूछा जाता है। जहाँ जहाँ डीप में जाना होगा, गहराई में जाना होगा, वहाँ हम गहराई में भी जाएंगे साथियों। तो अधिक समय न लेते हुए चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सर्वप्रथम हम परिभाषा पढ़ेंगे, ठीक है, बिल्कुल संक्षेप में परिभाषा लेकर आए हैं साथियों। वैसे तो किताबों में ढूंढोगे तो बहुत लंबी लंबी परिभाषाएं दी गई हैं। भारतीय काव्य शास्त्र जैसे भामह, दंडी के विचार भी लेने पड़ जाते हैं। बिल्कुल हम किसी अन्य वीडियो में जब भारतीय काव्य शास्त्र के अनुसार हम वीडियो बनाएंगे UGC NET के लेवल की, तो तब हम उनके मत भी लेंगे। लेकिन हम परिभाषा पर लेते हैं बिल्कुल सामान्य तरीके से। क्या है, काव्य अथवा भाषा को शोभा बनाने वाले मनोरंजक ढंग को अलंकार कहते हैं। दूसरी सामान्य परिभाषा में हम कह सकते हैं कि कविता को सुंदर बनाने वाले तत्व अलंकार होते हैं, ठीक है। ये एक अलग परिभाषा मैंने ओरल मौखिक रूप से आपको बताई। क्या बताई, कविता को सुंदर बनाने वाले तत्व ही अलंकार हैं। और साथियों अलंकार दो शब्दों से मिलकर बना है, अलम प्लस कार, ठीक है, अलम प्लस कार। अभी अलम का अर्थ क्या होता है, अलम का अर्थ होता है साथियों आभूषण या भूषण, ठीक है। और ये भूषण शब्द जो है आभूषण, इसका अर्थ है। और साथियों आपको बता देता हूँ कि जिस प्रकार एक स्त्री को सजाने के लिए सुंदर आभूषणों की या आभूषणों की आवश्यकता होती है, उसी प्रकार काव्य को सजाने के लिए भी कुछ तत्वों की आवश्यकता होती है, ठीक है। तो आपको बता दूं कि अलंकार तो बहुत सारे हैं, ठीक है। सामान्य तीन भेद किए जाते हैं अलंकार के। सर्वप्रथम शब्द अलंकार, दूसरा है अर्थ अलंकार, तीसरा है उभयालंकार। उभयालंकार शब्द और अर्थ अलंकार का संयोग होता है। इसमें सिर्फ श्लेष अलंकार आता है, कुछ और भी अलंकार आते हैं, वो कभी किसी और वीडियो में बताएंगे, ठीक है। जब हम बड़ी वीडियो लाएंगे भारतीय काव्यशास्त्र के विद्वानों के मतों के अनुसार, तब हम समझाएंगे उभयालंकार को। लेकिन ये वीडियो हम सामान्य बना रहे हैं जिसमें ज़्यादा अलंकार नहीं है, बिल्कुल सामान्य अलंकार हैं जो HINDI MASTER CADRE की परीक्षा में पूछे जाएंगे, ठीक है। तो सबसे पहले हम शब्द अलंकार को देख लेते हैं। इसमें हमने चार अलंकार रखे हैं। हालांकि इसमें आपको बता दूं कि HINDI MASTER CADRE में सिर्फ तीन ही अलंकार हैं। इसमें शब्द अलंकार जहां पर चार हम करवाएंगे आपको। वैसे तो शब्द अलंकार में बहुत सारे अलंकार हैं, अर्थ अलंकार की अगर दृष्टिकोण से देखें इसमें बहुत सारे अलंकार हैं, उभय अलंकार में भी कुछ अलंकार हैं और शब्द अलंकार में तो है ही। लेकिन हम सबसे प्रथम बता देते हैं कि जहाँ पर हम अनुप्रास, यमक, वक्रोक्ति, वीप्सा, ये शब्द अलंकार के चार अलंकार हम करवाएंगे और अर्थ अलंकार में उपमा, रूपक, उत्प्रेक्षा, अतिशयोक्ति, विरोधाभास ये करवाएंगे, ठीक है। और फिर हम श्लेष अलंकार भी आपको करवाएंगे। तो शुरू करते हैं साथियों।
सर्वप्रथम हम अनुप्रास अलंकार को लेकर चलेंगे, ठीक है। अनुप्रास अलंकार को आपने पढ़ा ही होगा, ठीक है, बहुत सामान्य सा अलंकार है। क्या है इसकी परिभाषा? वर्णों की आवृत्ति को अनुप्रास कहते हैं। आवृत्ति का अर्थ क्या है? आवृत्ति किसी वर्ण का एक से अधिक बार आना या दोहराया जाना पंक्ति में, काव्य पंक्ति में, ठीक है। अनुप्रास शब्द अनु तथा प्रास शब्दों के योग से बना है। अनु का अर्थ क्या है? बार बार। और प्रास का अर्थ क्या है साथियों? वर्ण। क्या है? वर्ण, ठीक है। तो अनुप्रास का मतलब क्या हुआ? बार बार वर्ण का आना। तो बिल्कुल शाब्दिक अर्थ तो क्लियर हो गया, हो, हो ही गया होगा साथियों। आगे क्या कहा जा रहा है कि जहां स्वर की समानता के बिना भी वर्णों की आवृत्ति होती है वहां अनुप्रास अलंकार होता है। इस अलंकार में ही, इस अलंकार में एक ही वर्ण का बार बार प्रयोग किया जाता है, ठीक है। जैसे जन, रंजन, मंजन, दनुज, मनुज, स्वरूप, सूर, भूप, उदाहरण दी गई इस प्रकार से। साथियों आगे एक और उदाहरण दी गई है, ठीक है, ये आप देख लीजिए। मुदित महिपति मंदिर आए, सेवक सचिव सुमंत्र बुलाए। तो ये एक परिभाषा आपको साथ, साथ ही उदाहरण दी गई है, ठीक है। तो परिभाषा भी साथ में हम दे रहे हैं साथियों। जैसे कि अनुप्रास अलंकार के भेद हैं पांच। कितने भेद माने गए साथियों? पांच माने गए। सबसे पहला छेकानुप्रास, दूसरा वृत्ति अनुप्रास, तीसरा लातानुप्रास, चौथा है अंत अंत अनत्य अनुप्रास और पांचवा है श्रुति अनुप्रास, ठीक है जी। सबसे पहले हम छेकानुप्रास को लेते हैं, थोड़ा बड़ा कर लेते हैं ताकि आपको क्लियर दिखाई दे। छेकानुप्रास सबसे पहला है, ठीक है। अभी इसको जरा ध्यान से देखिएगा, बिल्कुल संक्षेप में बताएंगे साथियों। बिल्कुल आपको बताऊं कि ज़्यादा पढ़ने की ज़रूरत नहीं होती, बस आप एक परिभाषा पढ़ लो, कुछ उदाहरणें कर लो। वैसे हम एक एक उदाहरण सबकी करवाएंगे साथियों। छेकानुप्रास जो अनुप्रास का पहला भेद है, इसमें क्या है? जब वर्णों की आवृत्ति एक से अधिक बार होती है, ठीक है, जब वर्णों की आवृत्ति एक से अधिक बार हो और क्रमिक हो, ठीक है, क्रमिक भी लिख दी मतलब क्रमानुसार, अनुक्रम से, सिस्टमेटिकली। जैसे जहाँ पर है साथियों देख लो, जब वर्णों की आवृत्ति एक से अधिक बार हो, मुद मंगलमय संत समाजु। अब इसे देखिए साथियों, मुद में म, मंगलमय में म, ठीक है, वर्णों की आवृत्ति एक से अधिक बार हुई ना, फिर उसके आगे स आ गया, स के बाद संत, संत आया पहले में, है ना, और संत के बाद फिर समाज का पहला वर्ण स, जे भी, तो जहाँ वर्णों की आवृत्ति बार बार हो रही है ना, तो जहाँ पर छेकानुप्रास हुआ, ठीक है। आगे साथियों एक से अधिक बार, जहाँ याद रखिएगा एक से अधिक बार हो, ठीक है। तो आपको आ, आ, अगली पंक्ति पे देख लीजिए, जो जग जंगम तीर्थराजू, ठीक है साथियों, जो में जो आपको जो जग में जो और जंगम में जो आया, तो जहाँ पर छेकानुप्रास अलंकार है, वर्णों की वृत्ति एक से अधिक बार हो। अभी साथियों वृत्ति अनुप्रास आपको लगेगा कि ये दोनों छेकोप्रास वृत्ति अनुप्रास एक ही जैसे है, नहीं, नहीं ऐसा नहीं है। वृत्ति अनुप्रास की परिभाषा, दूसरा भेद जो है अनुप्रास का, इसकी परिभाषा पढ़ लेते हैं। जब एक ही वर्ण की आवृत्ति अनेक बार हो। अभी साथियों छेकानुप्रास की परिभाषा क्या थी? एक से अधिक बार हो, मतलब जैसे जहाँ पर है ना ये मुद मंगल में, इसमें म म आया है ना दो शब्दों के शुरुआत में, लेकिन फिर उसके आगे जो है उसी पंक्ति में और वर्ण आ गए, ठीक है, और वर्णों की आवृत्ति आ गई। लेकिन वृत्त्यनुप्रास में अलग थोड़ा सी बात कही गई है। क्या कही गई है वृत्त्यनुप्रास में कि जब एक ही वर्ण की आवृत्ति अनेक बार होती है, मतलब सिस्टमेटिकली होती चली जाती है, उस पंक्ति, उस काव्य पंक्ति में किसी और उस काव्य पंक्ति में जो शब्द हैं वो एक जैसे ही हैं। शुरुआती शब्द, पहला शब्द, माफ करिएगा, उस काव्य पंक्ति में जो शब्द का पहला वर्ण है वो एक जैसा ही क्रम अनुसार ही प्रयोग हो रहा है। जैसे काम कोह कलिमह कलिमल करिगन, ठीक है जी, करिगन के। तो साथियों देखिए पूरी की पूरी पंक्ति में पहला जो वर्ण है वो क को आ रहा है ना, तो जहाँ पर यही कहने की कोशिश हो रही है वृत्त अनुप्रास में, क्या हो रही है कि जब एक वर्ण की आवृत्ति पंक्ति में बार बार हो रही है और शब्द के अंत तक हो रही है, ठीक है, जो पंक्ति का आखिरी शब्द है उसका वर्ण भी पहला एक ही जैसा है जो शब्द उस उस काव्य पंक्ति का पहला शब्द का पहला वर्ण है, ठीक है, मैं यही कहने का प्रयत्न कर रहा हूँ। साथ ही तीसरा भेद है लाटानुप्रास। अभी लाटानुप्रास की परिभाषा पढ़ लेते हैं, बिल्कुल सामान्य सी। जब एक शब्द या वाक्य खंड की आवृत्ति अनेक बार होती है। अभी साथियों वहां पर वर्ण आ रहा था, ठीक है, छेकानुप्रास में एक वर्ण की आवृत्ति एक से अधिक बार, आगे वृत्तानुप्रास में एक वर्ण की आवृत्ति एक अनेक बार, ठीक है, अनेक बार। अभी लाटानुप्रास में क्या है, जब एक शब्द जब वाक्य खंड की आवृत्ति अनेक बार होती है तो लाटानुप्रास अलंकार है। कैसे, ये देख लीजिए, वही मनुष्य है जो मनुष्य के लिए मरे, मनुष्य शब्द आया ना, ठीक है, वाक्य खंड, वाक्य खंड ये शब्द एक ही चीज़ है, तो जहाँ पर अनेक बार आवृत्ति हो उसकी एक ही वाक्य में, वहाँ पर लाटानुप्रास। साथ ही याद कर लीजिए, जो पूछा जा सकता है, ठीक है। आगे है अनत्यानुप्रास, ठीक है, अनत्यानुप्रास की परिभाषा क्या है, जब अंत में तुक मिलता हो तो अनत्यानुप्रास। आप इसको याद रख लीजिए कि तुक मेलना है, तुकबंदी होती है ना साथियों, इंग्लिश में राइमिंग बोलते हैं उसको, ठीक है, याद रखिएगा। तो जहाँ पर राइमिंग हो अंत में, जैसे कि उदाहरण देखिए, मांगी नाव न केवटू आना, कही तुम्हार मरमू मैं जाना, तो तुकबंदी हुई कि नहीं हुई, गानों की तुकबंदी होती है ना, तो समझ लीजिए कि अंत्य अनुप्रास जो है वो तुकबंदी के लिए ही बना है, तो ज़्यादा घबराने की आवश्यकता नहीं है, बिल्कुल सामान्य से बता रहा हूँ। आगे साथियों हमारा पांचवा भेद है अनुप्रास का ही श्रुत्य अनुप्रास। श्रुत्य अनुप्रास में क्या है, जब एक ही वर्ग के वर्णों की आवृत्ति होती है तो श्रुत्य अनुप्रास होता है। क्या, एक ही वर्ग के वर्णों की आवृत्ति, कैसे, जैसे ये दिननाथ था थे दिननाथ डूबते, सधेनु आते ग्रह गवाल बाल थे।
ठीक है, जहां पर त वर्ग के वर्णों अर्थात त, थ, द, ध, न की आवृत्ति हुई कि नहीं हुई, ठीक है जी। अभी देखो त वर्ण है ना, त वर्ण में त, थ, ध ध, न है, तो उसके जो वर्ण है जहाँ पर आ रहे हैं, एक वर्ण त वर्ग है ना, त वर्ग की आवृत्ति जो है वो ज़्यादा हो रही है, त वर्ग में पांच वर्ण आते हैं ना, तो उसकी आवृत्ति इस पंक्ति में ज़्यादा हो रही है। तो समझ लीजिए जिस वर्ग की आवृत्ति ज़्यादा हो रही हो काव्य पंक्ति में, वहाँ पर श्रुत्यानुप्रास, ठीक है जी। अगला अलंकार साथियों ये भी शब्द अलंकार है और इसको बोलते हैं यमक अलंकार। क्या बोलते हैं साथियों? यमक अलंकार, ठीक है। तो यमक अलंकार क्या है, इसकी परिभाषा जानी, जहां एक ही शब्द जितनी बार आए उतने ही अलग अलग अर्थ दे। साथियों यदि आपने प्लस टू में पढ़ा हो, मतलब हिंदी रखी हो प्लस टू में पंजाब स्कूल एजुकेशन बोर्ड में, तो यमक अलंकार तो मतलब इतना आसान है, हम तब से पढ़ रहे हैं, ठीक है जी। और अभी सीबीएसई दसवीं में तो मेरे ख्याल नौवीं कक्षा सीबीएसई, वहाँ पर अलंकार लगे हुए हैं, तो मतलब कितना अभी डीपली बच्चों को करवा रहे हैं। तो ये तो परिभाषाएं बच्चों को याद होंगी, आपको भी याद होनी चाहिए, ठीक है। यदि नहीं है तो कर लीजिए, बिल्कुल सामान्य सी परिभाषा दे रहा हूँ। जानी क्या है, क्या है यमक, यमक अलंकार की परिभाषा, जहाँ एक ही शब्द जितनी बार आए उतनी बार उसका अलग अलग अर्थ निकले। तो ये उदाहरण तो साथियों बच्चों वाली है, बहुत दिनों से <laughs> पढ़ रहे हैं, वही करवा रहा हूँ फिर से मैं। कनक कनक ते सो गुनी मादकता अधिकाए, वा खाए बोराए नर बा पाए बोराए। तो इसका अर्थ क्या है, जहाँ कनक शब्द की दो बार आवृत्ति हो रही है, ठीक है। अभी देखो यमक अलंकार की परिभाषा तो मैंने करवा दी, अभी पहचान क्या करनी है, अभी जहाँ देखना है कि कहीं शब्द जो है वो दोहराई तो नहीं हो, आवृत्ति नहीं हो रही उसकी। तो कनक शब्द की तो आवृत्ति हो रही है, दो बार आ गया, ठीक है। तो इसमें जो पहला कनक है साथी उसका अर्थ है धतूरा, ठीक है, जो एक प्रकार का आपको नशा होता है, ठीक है। और दूसरा कनक जो है उसका अर्थ क्या है, स्वर्ण। स्वर्ण क्या है साथियों, स्वर्ण मतलब सोना, ठीक है। तो यही कहा जा रहा है कि जो धतूरे का नशा है वो स्वर्ण के नशे से कुछ भी नहीं है। चलो धन दौलत का नशा ऐसे होता है ना, उससे आदमी तो पगला जाता है, बुरा जाता है। तो धतूरे का नशा जो एक प्रकार का नशा होता है, कुदरती नशा, उसको लेने से आ, कुछ नहीं होता है, जितना नुकसान जो है धन दौलत जैसे स्वर्ण जैसे नशे से होता है, ठीक है। तो साथियों दूसरी उदाहरण भी हम देख लेते हैं, ठीक है। यमक अलंकार की क्या है इसमें, जिसकी समानता किसी ने भी आ, किसी ने कभी, माफ़ करिएगा दोबारा से पढ़ता हूँ, दूसरी उदाहरण पढ़ रहा हूँ यमक अलंकार की। जिसकी समानता पाई किसी ने कभी पाई नहीं, पाई के नहीं है अब वे ही लाल माई के। ठीक है, फिर से पढ़ देता हूँ। जिसकी समानता किसी ने कभी पाई नहीं, पाई के नहीं है अब वे ही लाल माई के। क्या है इसमें साथ ही पाई शब्द आ रहा है ना, दो बार आया पाई शब्द। तो पहले पाई का जो अर्थ है उसका मतलब होता है प्राप्त करना या पाना। दूसरे पाई का अर्थ जहाँ पर क्या है, पैसा। ठीक है जी, दो भिन्न भिन्न अर्थ निकल रहे हैं। ठीक है साथियों, तो अर्थ जो है भिन्न भिन्न निकलना चाहिए। आगे साथियों अलंकार है वक्रोक्ति अलंकार। ठीक है जी, तीसरा अलंकार Hindi master cadre में लगा हुआ है, इसको देख लेते हैं। बिल्कुल सामान्य से ये साथियों, हम डर जाते हैं जब वक्रोक्ति शब्द को पढ़कर। वक्रोक्ति अलंकार, ठीक है, तो इसके बारे में बता देता हूँ। ये अलंकार की परिभाषा है, जिस शब्द से कहने वाले जिस शब्द से कहने वाले व्यक्ति के कथन का अभिप्रेत अर्थ ग्रहण न कर श्रोता अन्य ही कल्पित या चमत्कारपूर्ण अर्थ लगाए और उसका उत्तर दे, उसे वक्रोक्ति कहते हैं। अभी साथियों मैं बिल्कुल सामान्य सा बताता हूँ। ठीक है, मैं कुछ कह रहा हूँ, ठीक है, मैंने एक पंक्ति कही, लेकिन आपने उसका अर्थ कुछ और ले लिया। ठीक है जी, ठीक है, यही तो कहना चाह रहा है वक्रोक्ति। वक्र, वक्र है जो उक्ति, क्या है वक्रोक्ति, एक प्रकार का समास भी है। तो क्या है वक्र है जो उक्ति। वक्र का अर्थ क्या है साथियों, वक्र क्या होता है, टेढ़ा। तो कोई किसी बात को टेढ़ेपन से कहना, ठीक है, किसी बात को टेढ़ेपन से कहना, वक्र है जो उक्ति। अभी साथियों आगे उदाहरण सहित बताएंगे वक्रोक्ति का अर्थ। पहले जो परिभाषा लिख लीजिए साथियों, क्या है, जिस शब्द से कहने वाले व्यक्ति के कथन का अभिप्रेत अर्थ ग्रहण न कर श्रोता अन्य कल्पित चमत्कार अर्थ लगाए। मतलब जो मैंने कहा अगला जो बंदा सुनने वाला है उसका अर्थ कोई अलग ही वो लगाए। ठीक है, तो वक्र है वो उक्ति, वक्रोक्ति का अर्थ। तो कहने वाले का अर्थ कुछ होता है, किंतु सुनने वाले या सुनने वाला उससे कुछ दोहरा ही या दूसरा ही अभिप्राय निकाल लेता है। ठीक है जी, तो इसमें चार बातें मुख्य मुख्य रूप से तय होती हैं, जो याद करनी है आपने लिखनी नहीं। क्या बातें हैं, वक्ता की एक उक्ति, उक्ति के अभिप्रेत अर्थ होना चाहिए, श्रोता उसका कोई दूसरा अर्थ लगाए। अगली है श्रोता अपने लगाए अर्थ को प्रकट करे। ठीक है जी, अभी उदाहरण उदाहरण देख लेते हैं साथी बिल्कुल संक्षेप में। एक कहयो वर देत भव भाव चाहिए चित्त, सुनी कह कोय भोले बाभी भाव चाहिए मित। अभी क्या है इसका अर्थ, तो किसी ने कहा, किसी ने क्या कहा कि भव, भव मतलब शिव, शिव जो है वर देते हैं पर चित्त में भाव होना चाहिए। क्या कहा, एक कहो भर देत भव भाव चाहिए चित्त, मतलब किसी ने कहा कि शिव जो है वरदान देते हैं पर मन में भाव भी होना चाहिए तभी वो देते हैं। तो जह सर जह सब सुनकर फिर दूसरे ने क्या कहा, सुनी कह को बोले भव ही भाव चाहिए मित्र। तो दूसरे ने क्या कहा, अरे मित्र भोले भव के लिए भाव चाहिए। क्या कहा उसने कि अरे मित्र भोले भव के लिए भाव चाहिए। अर्थात क्या है इसका मतलब, शिव इतने भोले हैं कि उनको रुझाने के लिए भाव की आवश्यकता नहीं है, मतलब उनको मनाने के लिए इमोशंस की कोई आवश्यकता नहीं है, वो ऐसे ही मान जाते हैं। तो यही तो है कि एक पंक्ति में किसी ने कुछ कहा लेकिन दूसरे वाले ने उस पंक्ति को सुनकर कुछ अलग ही जवाब दिया। यही तो है वक्रोक्ति साथियों, इसमें कोई इसमें कोई रूल नहीं है साथियों, ठीक है जी। तो मैं यही तो कहना चाह रहा हूँ कि जैसे ये पंक्ति है इसको आप बिल्कुल अंतःकरण तक जो है स्थापित कर लीजिए, बिल्कुल आपने समझना है इसको, ठीक है। मैं क्या, मैंने ये पंक्ति बोल दी भाई कि शिव जो है वो तभी वर देते हैं जब चित्त में भाव हो, लेकिन जब तुमने मतलब आपने वो पंक्ति को सुना तो आपने उसके रिएक्शन में कुछ अलग ही कहा। क्या कहा? दूसरे ने कहा कि भाई शिव तो इतने भोले हैं कि उनको रिझाने के लिए भाव की आवश्यकता नहीं है। तो मतलब सुनने वाले ने उसको अलग ढंग से लिया और उसका अर्थ जो है वो किस और कर दिया, ठीक है। तो साथियों वक्रोक्ति के दो भेद माने गए हैं, इनको हम नहीं करवाएंगे, नहीं तो बिल्कुल गहराई से चले जाएंगे, ठीक है। जितनी जो ज़रूरत है उतना याद कर लीजिए। वक्रोक्ति अलंकार के दो भेद हैं, श्लेष वक्रोक्ति और काकु वक्रोक्ति। तो ये संस्कृत लेवल का चला जाएगा, ज़्यादा गहराई में नहीं पढ़ेंगे हम इसको। अगला अलंकार है बीप्सा अलंकार। हालांकि Hindi master cadre में जो नहीं है फिर भी हम आपको करवाएंगे साथियों। बीप्सा अलंकार, बीप्सा अलंकार क्या है? आदर, इसमें परिभाषाएं पढ़ लेते हैं साथियों पहले। आदर, घबराहट, आश्चर्य, घृणा, रोचकता आदि प्रदर्शित करने के लिए किसी शब्द का दोहराना बीप्सा अलंकार होता है। मतलब ये सारी बातें जब दोहरानी हो ना तो इस, इस, इस इन सब बातों को जब ज़्यादा स्पष्ट रूप से प्रदर्शित करना है, एक्स, एक्सप्रेस करना है किसी के सामने, तो हम क्या करते हैं, शब्द को दोहराते हैं। जैसे मधुर मधुर मेरे दीपक जल, ठीक है जी। तो इस प्रकार से। अभी साथियों ये वीडियो का भाग पहला है, हम बाकी के अर्थ अलंकार जितने भी Hindi master cadre के अनुसार है वो अगली वीडियो में प्रस्तुत करेंगे। तो ज़रा ये वक्रोक्ति वाला आप ज़रूर देख लीजिएगा, ठीक है। इसकी परिभाषा और इसके दो भेद जो हैं नाम याद कर लीजिएगा बिल्कुल। इसको हम वक्रोक्ति को और भी ज़्यादा डीप पढ़ सकते हैं, लेकिन जितनी ज़रूरत है उतना हमने पढ़ा दिया। तो मिलते हैं अगली वीडियो में जब हम शब्द अलंकार के अगले भाग अर्थ अलंकार को लेकर आएंगे।